दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने पर रोल जम्प कर फरार चल रहे धौलाकुआ सामुहिक दुशकर्म के दोशी शम्षात को गिरफतार करने में सफलता पाई है मूल रूप से फरीदाबाद हर्याना निवासी बदमाश को वर्ष 2010 में हुए दुशकर्म मामले में उन कैट की सजा सुनवाई गई है जेल से परोल पर बाहर आने के बाद वो अताबर तोर वारदात कर रहा था कर दो महीने में उसने दिल्ली में ATM लूट की बारा घटनाओं को अंजाम दिया पुलिस ने बदमाश के पास से एक पिस्टल और दो कार्टूस बरामद किये हैं स्पेशल सेल के डी सीटी प्रमोट सिंग कुश्वाहा ने बताया कि गर तीम महीने में बिल्ली में ATM तोड कर उससे लूट पार्ट की कई धखनाए घटी थी इनमें शामिल बदमाशों को दबोचने के लिए इंस्पेक्टर ईश्वर सिंग की टीम को लगाया गया था इसी बीच पुलिस को जानकारी मिली की ATM से लूट पार्ट करने वाला एक बदमाश 22 परवरी को गोकलपुरी मेट्रो स्टेशन के समी पाने वाला है इसका पता चलते ही पुलिस की टीम में शमशाद को भीर लिया पुलिस को देखते हुए बदमाश ने पिस्टल निकाल पुलिस टीम पर गोलिया चला दी लेकिन बगेर कोई नुकसान के पुलिस ने शमशाद को धर दबोचा पुझताच में पता चला कि धौला कुआ दुशकर्म मामले में उम्कैट की सजा कात रहा बदमाश गत वर्ष अपरेल में परोल पर जेल से बाहर आया था इसी बीच कोरोना के कारण उसकी परोल की अबधी 20 परवरी 21 तक बढ़ा दी गई थी लेकिन उसने जेल में आत्मसमर पर नहीं किया पुलिस अभिकारी ने बताया कि शम्षाद लिकायत गिरोह के बदमाशों के साथ लगातार वारदात कर रहा था गद्दो महीने में इस गिरोह ने 12 एटीम से 1,35,000 रुपे लूटे थे शम्षाद पर दिल्ली और हर्याना में हत्या अफरन दुशकर्म पुलिस पर हमला पशु तस्क्रीव आम्स एक्ट के तहट 16 मामले डर्ज है वर्ष 2010 में शम्षाद में गिरोह के चार साथियों के साथ धॉलाकुआ इलाके में एक युवती से टैंपो में सामुहिक दुशकर्म किया था इस मामले में गिरफतार सभी पाचों आरोपितों को आजीवन कारावास की सजा सुनवाई गई है अगर आप क्राइम वीडियो देखने के शौकीन है और अपने आसपास होने वाले क्राइम से अपडेट रहना चाहते हो तो तुरंथ हमारे संसनी ओफ इंडिया यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें